अध्यक्ष मौदे ये क्या है लास्ट तक रुखते हैं बोल के जाने वाले नहीं है अध्यक्ष मौदे मैं सोलमी बार रेलवे बजट पर बोलने के लिए खड़ा हुआ मैं 2009 में पहली बार आये था तो भी बोला था और लगातार जो है आप मुझे मौका दे रहे हैं सब्सक्ष करना चाहते हैं उसमें जिनकी हम च Fr чуть पर चाहते हैं यं के लिए उसमें रेल्वे आज गरीबहीं पर पिछली बार भी आप रातbles.15 बार एक बज़े तक जग के zap से बहुत कम ऐसा आपसर मैंने देखा कि लोगसभा का अध्यक्ष वो खुद से इन चीजों में इंट्रेस्ट ले रहा है वो बैठा हुआ है और मैं मानिय मंत्री जी असुनी वैसनफ जी कभी आवार प्रगट करता हूं कि ये भी कभी भी मिनिस्टर अप स्टेट या दूसरे मंत्री को नहीं चोड़ते हैं मानिय मंत्री जी पूरा समय सदन में बेठा सुने हैं तो आप दोनों सबसे पले बढ़ाई के पात रहें कि सच्मुच सच्मुच ये सदन लोकसभा गरीबों के लिए बना है और गरीबों की बातों को प्राथ्मिक्ता देते वे उस पर डिसक बजट को केंद्री बजट में क्यों सामिल कर दिया यह सबसे बड़ा रिफॉर्म मानि मोदी जी यदि मोदी जी ने कोई काम सबसे बड़ा काम किया इस देश के दरीवों के लिए तो रेल बजट को जेनरल बजट का पार्ट वह कैसे बनाया कि मैं 2009 से लेके 2014 लगातार इस स कर्चा होती थी कि यात्री किराय की बिद्धी होगी की नहीं होगी दर्मेन रियादव साहब के साथ जो है मैं उस वक्सान सकते हूं प्लेटफॉर्म टिकट पर कितना पैसा बढ़ गया किस इलाके के लोगों को कौन सा रेल मिल गया 2015 के बाद से एक भी मेंबर आप पारलेमेंट ने किराय की यह दिबात कहीं हो तो आप प्र Simpson को कह सकते हैं किराय में किराय में किराय की बढ़ने की बात करता है इसका मतलब यह है कि पिछले 9 साल में अध्याक्षी जी किराये में किसी प्रकार की कोई व्रद्धी नहीं हूँ और ये सबसे बड़ा काम जो है माननिय प्रधान मंत्री जी ने किया इसके लिए माननिय प्रधान मंत्री जी के साथ माननिय मंत्री के रेल मंत्री असुनी वैस्तव जी बढ़ाई के पाद दूसरा बड़ा जो ट्र गामिनों को यदी रोड की सुविधा मिली तो उसके लिए अटल भिहारी बाजपी जी जिंदगी भर अजर अमर होंगी और मैं आज आपको कहा दे रहा हूँ अभी तो मानी मोधी जी को बहुत लंबे वर्स तक प्रधान मंत्री राना है लेकिन जो अम्रित भारत स्टेशन का concept लेकर मानी प्रधान मंत्री जी आये हैं और जिसका नेतरित मानी असुनी वैसनर जी कर रहे हैं ये देश सर सर रेल्वे ने जो दूसरा transformation लिए जो जिसका मैं जिसका मैं आम्रित भारत इस्टेशन इस्टेशन देखा था कभी इस्टेशन कभी देखा था मनीकम आप जब से MP بنे हो नас पता किया एक बार रेल जो किओ इस बार न tents किए शात किए मैं टूसरी बात कर रहा हूं जैसे पिछड़े मैं जारखन राज से आता हूं पूरे देश के revenue का वो जारखंड देता है लेकिन गोड़ा जहां से मैं सांसद था अध्यक्ष महोदे 75 साल में गोड़ा के लोगों ने रेल नहीं देखा और आजादी के 75 साल बाद 2022 में यदी रेल गया गोड़ा तुमाने प्रधानमंत्री जी के कारण गया और माने बैसनब जी के कारण मैं बढ़ाई नहीं दूँ साले साथ हजार करोड़ इसमें मिला है और जो सबसे बड़ा transformation है कि हमारे जैसे पिछड़े जगह के जो सांसद होते हैं उनको रेल इसलिए नहीं मिलता कि rate of return के आधार पर जो अंग्रेज कानून बना कर गए अंग्रेज के कानून के आधार पर ही पूरी की पूरी कॉंग्रेस 70 साल तक रेल नहीं देती रही क्योंकि आपके इलाके में rate of return नहीं है और मैं आपका सुक्र गुजार हूँ कि एक दिन जब मैं यहाँ भासन दे रहा था आज से दो साल पहले और मैंने दो बाते कही लिए 1853 में मुंबई थाने चालू वा जिसको की पहला रेल करते हैं यह मैंने पहली बात कही थी और दूसरी बात मैंने कही थी कि जार्खंट जैसा राज्या आपको इतना पैसा देता है यही रेट आफ रिटा आपने सब कुछ बदल दिया आप राजा महराजे को जितना गाली दो यदि जोथपूर में जैसल मूर में उदेपूर में मंत्री जी को मैंने कहा यदि आपके राजी में रेल है तो उसका कारण यह है कि वहां के राजा ने अपने जनता के लिए थिया हम भी तो जनता की सेवा के लिए ही है रेट ऑफ रिटरंड के आधार पर रेल लाइन नहीं बनना चाहिए तो कि कही एक राज सरकार हैं जो पैसा नहीं देना चाहती है और मैं प्रधान मंत्री जी का सुक्र भुजार मैं उन्से व्यत्तिकत वार पर मिलने के लिए गया था और उयों ने इस देश के पूरे पॉ चाहता हूं यह लोग सर क्या है कि जाती पर भी टोकेंगे एमस्पी पर भी स्पीकर साथ टोकेंगे वाइनार्ट पर यदि कोई भुकंत वाली घटना हो जाए सब मुझे लगता कि कॉंगरेसों ने जो है अच्छी बात सुने का जो है थैसला है नहीं किया मोधी फोबिया स वो अंतिम सोग है सर कि उसमें कहा कि सर्व भर्वानी परितज्यों मामे कंवर्द अहन तौंग सर्व पाप्रेब्यों मोख्षि सियामी मासुच्छा मैं सभी कॉंग्रेस और विरोधी सांसतों को कहता हूं कि मोधी जी के नीतियों में समाइध हो जाओ मोधी जी सबका विकास कर देंगे तुम लोग भी जिंदिगे वर मेंबर आप पार्लिमेंट बनते रहो कि मैं जो बात कहना जाता हूं द्यश्मोद है कि मेरा जो इलाका है मेरा जो इलाका है वो इस देश को समझने वाला इलाका है यदि कुरुछेत्र में कृष्न ने गीता क तो करल की जो राजधानी थी वो अंग प्रदेश हमारे यहां समुद्र मंथन जहां जाहे वो नासिक में हो हमारे यहां समुद्र मंथन हुआ मंदार पहाड बावा बैदनात हैं अभी भी आप समझे कि सुमबार के दिन जो है अध्यक्ष मोदे आठ लाख लोगों ने वहां भीड कहीं ने रहती है उस इलाके में रेल इंफ्रसक्षर और टुडिजम जो है सबसे बड़ा रोजगार का साधन जो है इस दुनिया में टुडिजम कई एक रेल लाइन ऐसे हैं जो की पेंडिंग है और मानी मंत्री जी ने आस्वासन दिया था कि स्वादीन की जो कारियो और अस्थान में गंगा पर पूल क्रॉस करेगा यह पांच बाइपास हो वह अभी तक नहीं हुआ है मेरा मंत्री जी से आगरा होगा कि वह हो जाएगा दूसरा कोईला जो है 2070 तक हमने कमिट किया है कि 2070 तक कारवन इमिशन में कोईले को खतम कर देना है हमारे यहां कोईल और गोड़ा से लेके पाकूर तक केबल कोईले का बड़ा बंडा तो गोड़ा से पाकूर रेल लाइन भी जो है वो फसा हुआ है जिसमें की कोल का जो एक्षिन है कम 15 माईन्स उसमें आएंगे जो एक्षिन है और तीसरा दो प्लेट्यों को मना कर बना कर जो है यह होते हुए इदि कोडर्मा होते हुए हम चले जाएंगे तो हमारी दूरी जो है वो डेड़ सवा 170 km हो जाएगी तो हम अपने आपको रांची के साथ जोड़ पाएंगे और दूसरा देवघर में जो बंदे भारत से हुआ है सर बैदनाथ से विस्वनात ये रेलवे के पाइप बनावब ये खमी में आपट् से पाईंगे वेगर गयर का बैंवा जाएंगे दिए ओनाख से जाएंगे भारत पमारी देमारी चίνल से जाएंगे पाईग sew डह में आहनात आँवार गांटूरी रेलवागे के विस्वारता हुए हम आंएगर बंदेगे आइवाए पारत द